हालो टेटर्स वेल्कम तो लाइस ब्लू मैं हूँ दीपेंड को हुए और आज हम बात करेंगे कुरूड वाइल डेली पीवाट पॉइंट एंड शापोर्ट एंड रेजिस्टेंट मार्केट ट्रेंट मार्केट रिंज आद मार्केट पेटर्न क्या फोर्म हो रहा है हम बताएंगे तो ताकी आप भी सिक सकते है कि किसे मार्केट रिशाज किया जाता है ठीक है तो फस्त हम कुरूडल का पीवाट पॉइंट का उपर बात कर ले तो आज देख सकते है पीवाट पॉइंट 5303 फस्त सपोर्ट 3 538 स्री रिजिस्टेंट 5385 और रिजिस्टेंट 5434 और थर्ड रिजिस्टेंट 5516 और फस्त सपोर्ट 5254 सेकेंट सपोर्ट 5172 और थर्ड शपोर्ट 5123 और इधर आप देख सकते है यह कुरूडल के साथ चार्ट है तो जेचे मैंने फ्राइड देस्ट के मार्केट एनल इर्ड किया था कि यह बटर फ्रफ्लाइब फ्रम हो रहा है तू मॉर्निंग में आप देख सकता है मैंने बताई था कि मार्केट आज ऊपर जायेगा लेकिन वहां पर एक बटर फ्लाइब फ क्या था तो मेरा तरकेट था 123 तो 138 परसेंट एक्स्टेंशन का वह तो बहुत मार्केट उपर ज्यादा उपर निकल गया और मेरा ज्यादा सेकेंड टार्गेट था 161 तो आप देख सकता है मार्केट तो उपर निकल गया तो यहां से आज आप देख सकता है 120 चुरी 261 तक मार्केट उपर गया हुआ है तो आज हम बात करेंगे मार्केट क्या फॉर्म कर रहा है तो कैसा फैटान फॉर्म कर रहा है तो यहां पर हम अगर देखे तो बात करेंगे यह कुरूडल फुली आप ट्रेंड में ही है तो आज मार्केट क्या होने वाला है ठीक है तो यहां पर आप देखेंगे तो क्यूंकि कुरूदल इतना ऊपर निकल गया है इसका सपोर्ट और रेजिस्तेन्ट निकल नहीं मतलब डेली और विकली में सपोर्ट और रेजिस्तेन्ट फर्म होता है है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर तो मार के रोपर जा रहे हैं मैंने मंथली स्थ लियांग यह मुझे रेजिसिन में नदाला हुआ है वह धास तन लेजिस्तेन है 55 770是什麼 यह numbers टाइम में तो अगर यहां पर हम फिवनेशी ड्रो करके अगर इसका रेजिस्टे निकाले तो आप देख सकते हैं यहां फिवनेशी भी यहां पर 61 जो रिट्रेस्ट में देखा रहा है है 61.8 परसेंट तो एक्जेकली 5521 यह रिजन में है तो नेक्स रिजन तो बहुत उपर में है जैसे 64 65 तो उसके लिए तो टाइम लागेगा तो मैंने अभी एंगे डेल सदूभी नेकी बिंडाब्स ऐडी जैले सर्ट में कांवर नेकंप हुआ एक temporis पहां मुआटीं तो क्धेक ने पर बीडिजिस्टेंजेने-डू निकालने के तो आप देख सकता है यह एक्जेक्ली तो जो रिजिस्टन लेन है उसका आसपास में ही है और मार्केट यहां पर कॉंफर्म कर रहे हैं कि मार्केट 120 ओ शोरी 130 अगर 123 एक्स्टेंशन को ब्रेक आउट कर दिया तो वह 138.2 परसेंट जो एक्स्टेंशन फिबोनी सी है तो वहा पर मैंने मान्तले में जो रिजिस्टन निकाला तो यह एकिप दाए तक आध देखा रहा है तो मार्केट जाने का यह तो अधिकित देखायों कर रहे है ठीक है यह तो देली डेली में थो हम अभी बात करेंगे आज क्या होने होला है तो अगर हम वान आवर में देखें तो आप देख सकता है यह मर्केट तू उपर जा रहा है तो हम एक चोता रेंज निकालेंगे आज तो यह है मर्केट अभी जो रानिंग में है तो मुझे तू लगता ही है मर्केट आज यहां से आप देख सकते हैं हम नाइटी पॉइंट डू आपको मिल शक्ता है जैसे आप आप यहां स्थ लिमित रेजिस्टेन लाइन मुझे मिला 544 एट में तो मुझे लगता है मार्गे तो वहां तक जा नहीं है कि क्योंकि आप देख सकते हैं यहां पर जो ट्रेनलाइन था तो यह ट्रेनलाइन भी भी ब्रेक आउट हो गया ठीक है तो आपको अभी हम बात करेंगे एंट्री केसे लेना है यह तो आप देख सकते हैं यह हायार हाय बना रहा है जो शाट प्राइज एक्षन का जो मैठोद है तो हायार हाय कॉंटिनुएस बना रहा है तो यहां पर हम आप भी देखेंगे एक चोटा ओला रेंज निकाल के अभी मार्केट का रेंज यह है तो फस्ट मुझे लगत है ठो forting लेबल भाना नगे जाएगा तो अफकर लेना यहां पर मर्केट कर निचे आएगा निचे के था बुलिर्र केंडल सिंग्नहलिगा तो साथ मैं इसतिक भी निचे आके फिर से वय करने लिए सिंग्नल देगा और CCI भी दिया हुआ है मैंने CCI का प्रियोद यह 34 है most comfortable प्रियोद है तो CCI नीचे आके फिर जीरो लाइन क्रोस करके फिर जीरो लाइन क्रोस करके उपर की तरफ जाने लेगा तो वहां पर आप confirm कर सकता है कि मार्केट उपर जा सकता है अगर मार्केट नीचे आ रहा है और CCI जीरो लेवल की तरफ नहीं गया तो आप बाइन मतलिजिए तो हॉल किजिए ठीक है तो कियोंकि आप फाइब मिनिट में देख सकता है यह तो 250 और 100 moving average का उपर है थोरा बहुत तो retracement देना ही चाहिए तो आप होल किजिए अगर यह 200 का उपर पास आ गया फिर चाहिए है यह bullish confirm करेगा तो तब आप बाइ ले सकता है so I hope you enjoy this video if you like this video please like and subscribe thanks for watching